रूसी आर्मी चीफ को लेकर बहुत बड़ी खबर, रूसी आर्मी चीफ खुद जंग के मैदान में उतर गए हैं, सूत्र बता रहे हैं, जनरल गेरा सिमोव को यूक्रेन के वार जोर में भेजा गया है, गेरा सिमोव के रूसी अभियान, गेरा सिमोव, रूसी अभियान की ख खुद कमान्ज सम्हाल रहे हैं ये सूत्र बता रहे हैं रश्या नार्म फोर्सेस के चीफ आफ जनल स्टाफ है जनल गिरासिमों यूकरेन और रूस में जारी जंग को आज 66 दिन पूरे हो गए हैं बीते दो महीने से जारी इस महायुत ने यूकरेन को बरबाद कर दिया है शेहर का जर्रा जर्रा तबाह हो गया है एक और फौजी मारे जा रहे हैं तो दूसरी और आम नागरिक भी जंग की बली चड़ रहे वो यूद की लप्टो में सुआहा होता जा रहा है बावजूद इसके रूस के मनसूबे पूरे नहीं हो पाए हैं राजधानी कीव पर कबजे का रूसी सपना पूरा नहीं हो सकता है इस बीच खबर है कि पुतिन ने यूकरेन के खिलाफ जारी जंग में रूसी आर्मी ची चीफ ऑफ जनरल स्टाफ है विलादे मेर पुतिन किसी भी सूरत में 9 मई से पहले कोई निरनायक परिणाम चाहते हैं किसी देश के सबसे वरिष्ट सैने अधिकारी का इस तरह कमान समालना समानने बात है अब सवाल उठ रहे हैं कि अगर जनरल गीरा सिमोव यूकरेन चले है तो उनकी जगा क्या कोई नया चीफ न्यूक्त होगा